ब्रेक के बाद चलिए आगे बढ़ते हैं। निजी स्कूलों को ट्यूशन फीस का सत्तर फीसदी वसूल करने की छूट देने के मामले में अभिभावकों को 12 अक्टूबर तक के लिए अंतरिम राहत मिल गई है। Rajasthan high court ने मुख्य न्यायाधीश की खंडपीठ द्वारा 1 अक्टूबर को दिए गए आदेश को भी 12 अक्टूबर तक के लिए बढ़ा दिया है। अब निजी स्कूल अभिभावकों से 12 अक्टूबर तक कोई फीस वसूल नहीं कर सकेंगे। जस्टिस प्रकाश गुप्ता और जस्टिस महेंद्र गोयल की खंडपीठ ने आज मामले की सुनवाई किए बिना ही सोमवार की तारीख तय की है। हाईकोर्ट जयपुर पीठ के रोस्टर में भी बदलाव कर दिया गया। मुख्य न्यायाधीश सोमवार से जयपुर पीठ में सुनवाई करेंगे और ऐसे में इस पूरे मामले की भी सोमवार को मुख्य न्यायाधीश इंद्रजीत महंती और जस्टिस सतीश कुमार शर्मा की खंडपीठ सुनवाई कर सकती है।
निजी स्कूलों द्वारा सत्तर फीसदी ट्यूशन फीस वसूलने के मामले को लेकर Rajasthan high court से एक बार फिर अभिभावकों को राहत मिली है। Rajasthan high court ने खंडपीठ द्वारा जो एक अक्टूबर को रोक लगाई गई थी एकलपीठ के आदेश पे 9 अक्टूबर तक, यानी कि आज दिन तक, उसको और बढ़ाते हुए 12 अक्टूबर की तारीख तय कर दी है। इसके साथ ही आज इस मामले पर जो सुनवाई थी उसको भी टाल दिया गया है। मेरे साथ मौजूद हैं सरकार की ओर से अतिरिक्त महाधिवक्ता राजेश महर्षि सर। सर, आज का जो आदेश है जिसके तहत खंडपीठ ने उस जो एकलपीठ के आदेश पर रोक लगाई थी उसको भी अंतरिम आदेश को बढ़ा दिया गया है, इसके क्या मायने हैं, क्या समझे इसको?
देखिए, इसका सीधा सा मायना है कि जो राज्य सरकार के द्वारा कोविड पेंडेमिक की सिचुएशन को देखते हुए प्राइवेट स्कूलों की कंप्लीट जो फीस थी उसका डेफरमेंट किया गया था कि जब तक स्कूलों की रीओपनिंग नहीं होती है, कोविड की सिचुएशन सही नहीं होती है, तब तक के लिए स्कूलों की फीस को डेफर किया जाए। वो आदेश आज वापस प्रभावी है।
जी, आ, इस आदेश को वैसे सोमवार तक के लिए बढ़ा दिया गया है, तो क्या जो राहत मिली हुई थी वो भी आगे कंटिन्यू रहेगी? कैसे?
डेफिनेटली जो राहत मिली हुई है वो कंटिन्यू है, अभी किसी भी प्रकार की कोई फीस जमा कराने की आवश्यकता नहीं है।
आज की सुनवाई के दौरान क्या कुछ रहा था, क्या कोर्ट में सुनवाई हुई या क्या कुछ रहा जिसके बाद इसको टाल दिया गया?
देखिए, आज किसी भी पक्ष को कुछ भी आर्ग्यूमेंट करने का अवसर नहीं मिला। माननीय न्यायाधिपतिगण के द्वारा बैठते ही जो है इन मैटर्स को मंडे के लिए पोस्ट कर दिया गया।
एक और जो बात कही गई थी कि केंद्र सरकार ने जैसे 15 अक्टूबर तक स्कूलें खोलने के लिए अनुमति दी है एसओपी ने, कि उसमें राज्य सरकारें जो हैं वो अपने एसओपी जारी कर सकती है, क्या ऐसी कोई जानकारी जो है Rajasthan high court में आपकी तरफ से दी गई है कि क्या इस मामले में 15 अक्टूबर के बाद स्कूलें खोली जाएगी या क्या स्थिति रहेगी?
देखिए, अभी ऐसा कोई अवसर आया नहीं कि माननीय न्यायालय के समक्ष इस प्रकार की कोई जानकारी दी जाए, पर जो एजुकेशन डिपार्टमेंट से मेरे पास राज्य सरकार के द्वारा जो सूचना दी गई है उसके हिसाब से अभी कोविड के हालातों को देखते हुए ये संभव नहीं है कि स्कूलों को 15 अक्टूबर से खोला जाए। 31 अक्टूबर के पश्चात ही स्कूलों को खोलने के संबंध में राज्य सरकार कोई निर्णय लेगी।
जी, शुक्रिया बहुत बहुत। तो ये हैं मेरे साथ अतिरिक्त महाधिवक्ता राजेश महर्षि सर, और इन्होंने एक बड़ी जानकारी ये दी कि जो Rajasthan में जो है निज जो स्कूलें खोलने का जो समय जो कह सकते हैं फिलहाल जो है 15 अक्टूबर तक नहीं खोली जाएगी, लेकिन 31 अक्टूबर तक फिलहाल ऐसी स्थिति नहीं है, क्योंकि जो प्रदेश के जो शहरी क्षेत्र है उसमें जो कोरोना का लगातार बढ़ रहा है उसको देखते हुए सरकार जो है इकतीस अक्टूबर तक स्कूलें नहीं खोलने पर विचार कर रही है। दूसरी तरफ जो Rajasthan high court से अभिभावकों को राहत मिली हुई थी उसको अब सोमवार तक के लिए बढ़ा दिया गया। सहयोगी विजय के साथ निजाम कंटालिया, फर्स्ट इंडिया, जयपुर।